Hello friends, welcome to my YouTube channel. और हम लोग आज बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि है internationalisation of rupees. तो डिस्कस करते हैं इसके बारे में, internationalisation of rupees क्या होता है और ये क्यों इतना न्यूज़ में आ रहा है। तो देखिए, जब हम internationalisation of rupees की बात करते हैं तो सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि इंटरनेशनलाइजेशन का क्या मतलब है। देखो, नाम से डायरेक्टली पता चल रहा है कि internationalisation of rupees यानी कि जो रुपए है उसको हम इंटरनेशनलाइज लेवल पे यूज़ करना चाहते हैं, यानी कि इंटरनेशनल लेवल पे उसको हम यूज़ करना चाहते हैं। अब किस, कैसे कैसे यूज़ करेंगे इंटरनेशनल लेवल पे? तो हम चाहते हैं कि जो ट्रेड होती है इंटरनेशनल लेवल पे या जो इन्वेस्टमेंट होते हैं या जो रिजर्व होते हैं, जैसे कि हमारे कंट्री में आप देखो तो Forex reserve है, है ना। तो Forex reserve में हम लोग अलग-अलग currency यूज़ करते हैं, जैसे कि us dollar, यूरो, ठीक है, येन, है ना, तो ये जापान की है। तो इस तरीके की अलग-अलग currency यूज़ करते हैं। तो हम चाहते हैं कि हमारा जो इंडियन rupees है वो भी इसी तरीके से जो कंट्रीज़ हैं, अलग-अलग कंट्रीज़, वो भी हमारे इंडियन currency को अपने रिजर्व में रखें, हमारी जो इंडियन currency हो वो इंटरनेशनल लेवल पे एक्सेप्टेड हो। अब हम ये सब क्यों चाहते हैं, तो इसके बारे में ही हम ये डिस्कस करने वाले हैं। ये पूरा जो टॉपिक है हम इसमें सब कुछ डिस्कस करेंगे कि क्यों हमें इसकी ज़रूरत है, क्यों हम ऐसा करना चाहते हैं, ऐसा करने में हमें क्या-क्या चैलेंजेस आ रहे हैं। और जैसे कि हमारे एक नेबरिंग कंट्री है चाइना, उसने ऑलरेडी ऐसा किया है। उस चाइना का जो currency है वो इंटरनेशनलाइज currency है, तो उसने इस लेवल को कैसे अचीव किया है, तो हमें उससे क्या सीखना चाहिए, इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने channel को SUBSCRIBE नहीं किया है या आप channel पर नए हैं तो इसे SUBSCRIBE कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। तो आगे बढ़ने से पहले और इस टॉपिक को अच्छे से डिस्कस करने से पहले हमें ये जानना बहुत ज़रूरी है कि हमारी पोजीशन क्या है ग्लोबल लेवल पे अभी प्रेजेंटली, ठीक है। तो इसको जानते हैं। तो अगर आप इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखोगे तो हमारी जो जीडीपी है वो फिफ्थ लार्जेस्ट जीडीपी है नॉमिनल जीडीपी के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब देखिए, ये इसके टर्म्स होते हैं नॉमिनल जीडीपी और रियल जीडीपी, ये आपने इकोनॉमी में पढ़ा होगा। और थर्ड लार्जेस्ट जो हमारी आ, इंडिया की जीडीपी है वो है, मतलब ग्लोबल लेवल पे थर्ड लार्जेस्ट है अगर हम परचेजिंग पावर पैरिटी को देखें। ये भी एक कॉन्सेप्ट होता है इकोनॉमी का ही। तो परचेजिंग पावर पैरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए तो हमारी जो इकोनॉमी है वो थर्ड हाईएस्ट इकोनॉमी है और नॉमिनल जीडीपी के पॉइंट ऑफ व्यू से फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है वर्ल्ड में। साथ ही साथ ऐसा नहीं है, जैसे हम अगर बात करें तो जो हमारा लीगल टेंडर है, यानी कि जो currency होती है, कोई भी देश की currency हो तो वो एक लीगल टेंडर बोला जाता है उसको, क्योंकि गवर्नमेंट उसको लीगलाइज करती है कि आपको इसको एक्सेप्ट करना है, ठीक है। तो हमारा जो currency का लीगल टेंडर है वो केवल इंडिया में नहीं है, हमारी जो currency है अभी भी कुछ कंट्री में चलती है, जैसे कि भूटान और नेपाल में, ठीक है। लेकिन अगर हम जो चाहते हैं कि इंटरनेशनल लेवल पे हम अपनी currency को लाएं तो उसमें बहुत सारे अभी इशू भी हैं और इंडिया की पोजीशन उतनी अच्छी नहीं है। जैसे कि हम बात करें अगर Forex एक्सचेंज मार्केट के बेसिस पे बात करें या फिर ट्रेड जो इंटरनेशनल लेवल पे ट्रेड होती है, तो इंडिया का जो उसमें परसेंटेज है या इंडिया जो उसमें अपना शेयर करता है वो बहुत कम है इंडिया का शेयर, ठीक है, इन दोनों चीज़ों में, फॉरेन एक्सचेंज मार्केट और ट्रेड ट्रांजैक्शन में, ठीक है। यानी कि हम कहें जो ट्रेड होती है, जैसे हमने कुछ इंपोर्ट किया, किसी ने कुछ एक्सपोर्ट किया, है ना, तो जो ये ऑल ओवर वर्ल्ड में जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता है उसके बेसिस पे अगर देखा जाए तो इंडिया का परसेंटेज बहुत कम है। ओके, तो अब हम सबसे पहले देखते हैं कि इंडिया का भी स्टेटस क्या है इंटरनेशनल लेवल पे रुपी को इंटरनेशनलाइज करने के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो हमारी जो प्रोग्रेस है, जैसा कि हमने पहले ही कहा है कि बहुत ही लिमिटेड है, अभी हमारी रीच अच्छी नहीं है, हमारा शेयर अच्छा नहीं है इंटरनेशनल लेवल पे। तो देखो जगह जैसे अगर हम ग्लोबल एक्सचेंज मार्केट की बात करें तो USD का करीब 88% तक जो मार्केट है वो ग्लोबल मार्केट है वो 88% us dollar से कवर होता है, 30% यूरो से कवर होता है, येन से 17% तक होता है, और रेनमिनबी जो कि चाइना की currency है इसका भी करीब 7% तक यूज होता है। आप सोचिए चाइना का 7% कंट्रीब्यूशन है ग्लोबल लेवल पर और हमारे इंडिया का कितना है, केवल 1.6%। और इसीलिए ये हमारे लिए कंसर्न की बात है, हमें इस पर और भी काम करना पड़ेगा जिससे हमारी currency का जो फॉरेन एक्सचेंज मार्केट है उसमें शेयर बढ़ जाए। और अगर हम ट्रेड की बात करें, ग्लोबल ट्रेड की, तो देखो चाइना का सबसे हाईएस्ट ट्रेड है 14%, यूएसए का 8% और हमारे इंडिया का केवल 2% है अभी। तो इस फ्रंट पे भी हमें काफ़ी काम करना होगा, तब जा करके हम ये कर पाएंगे। साथ ही साथ इंडिया ने क्या किया है कि अभी internationalization of rupee को प्रमोट करने के लिए कुछ स्कीम्स भी लाई है, जैसे कि उसने इनेबल किया था क्या, एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग को इनेबल किया था। अब ये क्या चीज़ होती है, तो देखिए एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग क्या होता है कि जब हम कहीं से बाहर से लोन लेते हैं, तो अगर कोई कंपनी बाहर से लोन लेती है तो उसको हम एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग बोलते हैं, मतलब आउटसाइड इंडिया। तो ये एग्रीमेंट हुआ था जैसे रसिया के साथ, यूएई के साथ, श्रीलंका के साथ और मॉरिशस के साथ कि अगर हम आपस में कुछ ऐसा बोरोइंग करते हैं या मॉरिशस वाले से या मॉरिशस वाले हमसे बोरोइंग करते हैं तो हम जो है पेमेंट डॉलर में ना कर करके, USD में ना करके हम लोग जो पेमेंट है वो rupees में करेंगे। लेकिन इसमें भी कुछ खास प्रोग्रेस हुआ नहीं है, बस ये बोला गया था लेकिन कुछ खास परफॉर्मेंस इसमें आया नहीं है। और क्यों नहीं आया, देखो इसका एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। अभी जैसे रसिया है तो रसिया से हम ऑयल को इंपोर्ट करते हैं, क्रूड ऑयल को, ठीक है। तो क्रूड ऑयल का जो हम पेमेंट है वो भी हम डॉलर में कर रहे हैं। क्यों कर रहे हो भाई डॉलर में, जब आपका ये एग्रीमेंट है तो आप उनसे बात करो ना कि हम आपको rupees में पेमेंट करेंगे, क्योंकि वो भी तो कुछ इंडिया से खरीदते हैं, तो वो हमें रिटर्न में rupees में ही पेमेंट दे दें। अब देखिए इसके जो है बहुत सारे बेनिफिट होते हैं, अभी आप आगे पढ़ेंगे कि अगर हमारा rupees international इंटरनेशनल लेवल पे काम करता है तो बहुत सारे बेनिफिट भी हैं और साथ ही साथ बहुत सारे नुकसान भी हैं, तो देखेंगे और डिस्कस करेंगे कि हमें ऐसा करना चाहिए या नहीं। ओके, तो ये दो बातें हमने देखी करंट स्टेटस में। और भी इंडिया का स्टेटस है, जैसे कि इंडिया का अगर आप देखोगे तो जो करंट अकाउंट, देखिए जब बैलेंस ऑफ पेमेंट की हम बात करते हैं तो उसमें दो अकाउंट आते हैं, एक कैपिटल और एक आता है करंट। ठीक है, तो करंट अकाउंट में तो कन्वर्टेबिलिटी है, लेकिन कैपिटल अकाउंट में फुल कन्वर्टेबिलिटी नहीं है। इसका मतलब क्या कि मान लीजिए आप एक इन्वेस्टर हो, आपका नाम मान लीजिए जॉन है, ठीक है, आप इंडिया में आते हो और एक लाख डॉलर इन्वेस्ट करते हो, ठीक है, आज आपने एक लाख डॉलर इन्वेस्ट कर दिए, फिर आप कहते हो कि नहीं अब हमें वापस जाना है, तो आपको जो वापस जाना है ना, तो ये एक लाख जो डॉलर आपने इन्वेस्ट किए थे ना, तो ये आपके रुपए में कन्वर्ट कर दिए गए होंगे आरबीआई के द्वारा। अब ये जो पैसे आप चाहते हो, ठीक है, और ज़रूरी नहीं है कि आरबीआई के द्वारा हो, कोई भी कर सकता है, जैसे कुछ बैंक भी इसके लिए रजिस्टर्ड होते हैं। तो अब अगर आप चाहते हो कि आप वापस जा रहे हो और आपको पूरा एक लाख मिल जाए, तो ये पॉसिबल नहीं है, आपको एक लाख एक बार में नहीं मिल पाएगा। और यही प्रॉब्लम है, इसी को बोलते हैं कि करंट अकाउंट तो कम, करंट अकाउंट कन्वर्टिबिलिटी तो हमारी कंट्री में है, लेकिन कैपिटल अकाउंट जो कन्वर्टेबिलिटी है वो नहीं है, फुली कन्वर्ट नहीं है। मतलब आपको अगर कोई इमरजेंसी सिचुएशन है, आप परमिशन ले आए गवर्नमेंट से, वो एक अलग चीज़ है, अदरवाइज आपको पूरा एक लाख डॉलर नहीं मिलेगा एक बार में। और एक लाख डॉलर लिमिट वो नहीं है, मैं जस्ट आपको एक एग्जाम्पल के लिए समझा रहा हूँ कि मतलब पूरी जो आपका पूरा अमाउंट है वो एक बार में कन्वर्ट नहीं होगा। ठीक है, अब अब ऐसा आरबीआई क्यों करता है या हमारी कंट्री में ऐसा क्यों है कि पूरा करंट अकाउंट कन्वर्टेबल क्यों नहीं करते, सॉरी कैपिटल अकाउंट हम लोग जो है पूरा कन्वर्टेबल क्यों नहीं कर देते हैं। तो देखिए हर चीज़ के पीछे कोई ना कोई रीजन रहता है। हमारे full current full capital account convertibility ना होने के पीछे भी रीजन है। अब क्या रीजन है, तो देखिए आरबीआई को ऐसा लगता है कि अगर आरबीआई को भी लगता है और गवर्नमेंट को भी लगता है कि अगर हमने ऐसा कर दिया तो कैपिटल फ्लाइट हो जाएगी। कैपिटल फ्लाइट का मतलब ये कि हमारा जो Forex reserve है वो खाली हो जाएगा, क्योंकि अगर, और ये सही बात भी है, कंसर्न भी बिल्कुल सही है, इसको मैं आपको एग्जाम्पल से समझाऊंगा। और साथ ही साथ जो एक्सचेंज की वोलेटिलिटी रेट है, यानी कि डॉलर और जो इंडियन rupees की जो वैल्यूज़ हैं, जैसे अभी मान लीजिए एक डॉलर करीब एट्टी rupees के ऊपर चलता है, तो उसमें भी बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखने को मिलेगी। अब ऐसा क्यों करता है, कैपिटल फ्लाइट का क्या डर है? आप देखिएगा 1997 और 98 के आसपास जो है एशियन क्राइसिस आए थे। एशियन क्राइसिस में क्या हुआ था, उन्होंने पूरा करंट कैपिटल अकाउंट कन्वर्टेबिलिटी कर दिया था। उसके करने से क्या प्रॉब्लम हो गया था कि पहले तो उनके पास बहुत इन्वेस्टमेंट आया, तो उनकी जीडीपी अगर आप देखोगे उस समय, तो उस समय उनकी जीडीपी 10 प्लस थी, मतलब 10% से ज़्यादा ग्रोथ हो रही थी पर ईयर। अब आप सोचो कि इतनी तो अब इंडिया की नहीं होती है।
तो फिर क्या हुआ कि जैसे ही इन्वेस्टरों को लगा कि अब यहाँ पे स्कोप ज़्यादा नहीं है तो इन्वेस्टर ने अपना पैसा निकालना कर दिया शुरू। अब जैसे ही जैसा पैसे निकालते गए तो जो उनका लोकल एक्सचेंज रेट था, ऑफकोर्स जब देखिए क्या होता है, जैसे मान लो एक बैलेंस सिचुएशन चल रही है और सडनली डॉलर जो है आउटफ्लो होने लगे, तो डॉलर जब आउटफ्लो होगा तो अपने आप जो लोकल currency है उसकी वैल्यू डिक्लाइन होने लगती है। और वही हुआ तो एशियन में क्या हुआ कि बहुत ज़्यादा क्राइसिस आ गया था और इसी को देख करके जो है आरबीआई और गवर्नमेंट कैपिटल फ्लाइट और एक्सचेंज रेट को दिमाग में रख करके, एक्सचेंज रेट की वॉलेटिलिटी को ध्यान में रख करके full capital account convertibility allow नहीं करते हैं। साथ ही साथ हमें ये भी देखना होगा कि हमारे नेबरिंग कंट्री के क्या कंसर्न है, क्योंकि हमारे इंडिया की जो पॉलिसी है वो भी बहुत अच्छी नहीं रही है। जैसे आप देखो स्पेशली currency को लेकर के बात करें तो 2016 में डिमोनेटाइजेशन आया और अभी 2000 का नोट फिर से विड्रॉ कर लिया। ये बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट डालती हैं अपनी currency की स्टेबिलिटी पे और मॉनेटरी पॉलिसी की स्टेबिलिटी पे। ये भी एक बहुत बड़ा कंसर्न है जिस पे हमें काम करना होगा। इस तरीके के स्टेप नहीं लेने होंगे, क्योंकि इस तरीके के स्टेप कहीं ना कहीं इन्वेस्टर को या फिर जब हम इंटरनेशनल लेवल पे अपनी currency को ले जाएंगे तो बहुत ही नेगेटिव इम्पैक्ट उसका पड़ता है। ओके, अब हम देखेंगे कि अगर internationalization हम कर देते हैं तो उसके हमें क्या बेनिफिट होंगे। दोस्तों सबसे और फॉरमोस्ट बेनिफिट होगा हमें कि हमारी जो डिपेंडेंसी है Foreign currency पे वो कम हो जाएगी। अब कैसे, मान लीजिए हम क्रूड ऑयल खरीदते हैं तो हमें क्रूड ऑयल का जो पेमेंट देना पड़ता है वो डॉलर में देना पड़ता है, ठीक है, या फिर दूसरी Foreign currency में, मतलब डॉलर ज़्यादा डोमिनेंट होता है इसलिए डॉलर की बात कर रहे हैं। तो अब क्या होगा, मान लीजिए सऊदी अरबिया से हम लोग ऑयल खरीद रहे हैं तो हम उनको डॉलर में क्यों देंगे, हम कहेंगे कि ये लो सीधे रुपए पकड़ो आप, आप हमें ऑयल दो हम आपको रुपए देंगे, है सुभाष चंद्र बोस जी का नारा। तो उससे क्या फ़ायदा हो जाएगा कि हमारी जो डिपेंडेंसी है, जैसे हमें अभी क्या है us dollar को रिजर्व करके रखना पड़ता है, तो हमें वो रिजर्व नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। और उससे साथ ही साथ क्या होगा कि हमारी एक इकोनॉमिक सोवर्जिनिटी भी बढ़ जाएगी, है ना। और जो हमें currency का फ्लक्चुएशन कई बार होता है ना, जैसे इसको एग्जाम्पल से समझेंगे, currency के फ्लक्चुएशन से क्या मतलब है कि मान लो इंडिया में सब कुछ नॉर्मल चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इंटरनेशनल लेवल पे क्या चल रहा है कि डॉलर का मान लो रेट बढ़ रहा है, ठीक है। इंटरनेशनल मार्केट में आप देखो डॉलर का रेट बढ़ रहा है, उससे क्या नुकसान होगा हमें। मान लो कि पहले हमारा एक डॉलर जो है, एक डॉलर जो है उसके सौ रुपये के बराबर था, अब हमें एक डॉलर खरीदने के लिए मान लो दो सौ रुपये देने पड़ रहे हैं, ठीक है। आप सोच के देखो कि अब दो सौ रुपये आपको देने पड़ रहे हैं एक डॉलर खरीदने के लिए, सेम चीज़ खरीद रहे हो बस सौ दो सौ रुपये देने पड़ रहे हैं। और मान लीजिए एक डॉलर में ही एक बैरल जो है ऑयल आता था, क्रूड ऑयल, ठीक है, एक बैरल क्रूड ऑयल आता था। तो अब आप सोच के देखिए कि पहले जिस चीज़ के लिए हम सौ रुपये पे कर रहे थे, अब सेम चीज़ के लिए हमें दो सौ रुपये पे करना है, जबकि हमारा उससे कुछ लेना देना ही नहीं है। हमारी कंट्री में ना तो इन्फ्लेशन है, ना ही कोई प्रॉब्लम है, ना ही डॉलर की वजह से हमारी currency डीवैल्यूएट हुई है, कुछ भी नहीं है मान लो ऐसे। तो चूंकि मतलब हमारी कंट्री से वो प्रॉब्लम नहीं आई है, वो प्रॉब्लम कहाँ से आई है? इंटरनेशनल लेवल से आई है। तो उसका इम्पैक्ट कहाँ पे पड़ेगा? इंडिया पे पड़ेगा। अब हम दो सौ रुपये का जब खरीदेंगे तो ऑफकोर्स रेट डबल हो जाएगा। जो मान लीजिए पेट्रोल पहले फिफ्टी लीटर का फिफ्टी रुपये पर लीटर चल रहा था, तो अब हंड्रेड रुपये पर लीटर चलेगा। तो आप समझ रहे हैं ना कि कितना प्रॉब्लम होता है इन सब चीज़ों से। और अगर वही हमारा रुपये रहा, अगर हमें पेमेंट रुपये से ही करना है तो हम सौ रुपये सीधा सऊदी अरबिया को देंगे कि ये लो भाई पकड़ो और हमें दो एक बैरल, तो हमारे ऊपर कोई उसका नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। us dollar भले us dollar का कुछ भी प्रॉब्लम हो, उस, उसका हमारे ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। ठीक है, तो ये जो है फायदा हो जाएगा, ये जो है एक्सपोजर जो currency फ्लक्चुएशन का जो हमें डर रहता है वो डर हमसे हट जाएगा। साथ ही साथ हमारी क्या होगी कि जो ग्लोबल ट्रेड है वो भी बढ़ जाएगी। क्यों? दो बातें हैं कि एक तो इंटरनेशनल लेवल पे जब हम डायरेक्ट ट्रांजैक्शन कर पाएंगे तो लोगों को वो ट्रांजैक्शन ईजी लगेगा। वैसे भी इंडिया का नाम बहुत अच्छा है तो वो डायरेक्ट हमसे खरीदेंगे, ठीक है। और साथ ही साथ क्या है कि ये भी प्रॉब्लम कम हो जाएगा कि जो currency कन्वर्जन है और जो ट्रांजैक्शन चार्ज है इसका भी खर्चा बच जाएगा। अब आप एक बात देखिए, इसको भी एग्जाम्पल से समझेंगे। मान लीजिए ब्राज़ील है और ये इंडिया है, ठीक है। तो अभी क्या है, ब्राज़ील में मान लो एक currency चलती है, ये us dollar है। तो ब्राज़ील की currency को पहले us dollar में कन्वर्ट करना है, फिर us dollar को rupees में कन्वर्ट करना है। आप सोचो दोनों में ट्रांजैक्शन कॉस्ट यहाँ पे भी लगेगा, यहाँ पे भी लगेगा। और अभी जब rupees में सारी चीज़ें चलने लगी तो ब्राज़ील ने डायरेक्ट इसको दे दिया, तो ना तो कन्वर्जन में जो टाइम लगेगा वो चाहिए और ना ही ये ट्रांजैक्शन कॉस्ट देना है, है ना। तो कंट्रियों के लिए ये ईजी हो जाएगा, बहुत आसान हो जाएगा और इसीलिए हमें भी इसका बेनिफिट मिलेगा कि हमें एक तो Forex reserve नहीं रखना पड़ेगा ज़्यादा, और ज़्यादा अलग अलग करेंसियों से हमारी वैल्यू, currency की वैल्यू पे कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। और यूँ कहें कि इंटरनेशनल मार्केट में अगर कोई इशू आ भी रहा है, स्पेशली डॉलर या पाउंड्स को लेकर के, तो उसका इम्पैक्ट हम पे कम पड़ेगा या डायरेक्टली नहीं पड़ेगा, ठीक है। और क्या क्या benefits हैं, तो देखिए और भी बहुत सारे benefits हैं कि फाइनेंशियल इंटीग्रेशन अच्छा हो जाएगा। अब ये, ये कैसे हो जाएगा, क्योंकि हमारी जो currency है वो रिकॉग्नाइज होगी ग्लोबली और बहुत ज़्यादा लोग यूज़ करेंगे तो ज़्यादा लोग हमारे साथ आएंगे। और साथ ही साथ क्या है कि इन्वेस्टर बहुत अट्रैक्ट होंगे, ठीक है, क्योंकि हमारी currency की जब वैल्यू इतनी अच्छी हो जाएगी तो इंटरनेशनल लेवल पे हमारी जो एक इंडिया की पोजीशन है वो भी तो अच्छी होगी, तभी जो है जो हमारी currency है वो अच्छी होगी। आप एक बार सोच के देखिए कि अभी इंडिया का दो परसेंट शेयर है ट्रेड में और one point six percent share है फॉरेन मार्केट में, ठीक है। अगर ये चीज़ें दोनों इंक्रीज होती हैं और internationalization होता है तो ये चीज़ें अपने आप इंक्रीज होगी, तो हमारा ट्रेड बढ़ेगा, ट्रेड बढ़ेगा तो हमारे यहाँ पे लोग ज़्यादा इन्वेस्ट करेंगे, क्योंकि हमारे यहाँ पे इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी भी बहुत ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है।
तो इससे क्या होगा कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टर भी अट्रैक्ट हो गए, कैपिटल भी हमारे यहाँ पे आएगी और बहुत सारा इन्वेस्टमेंट आएगा। साथ ही साथ क्या है कि रीजनल इन्फ्लुएंस भी अच्छा हो जाएगा, क्योंकि अब आप देखो ना कि इंटरनेशनल लेवल पे जब कोई चीज़ पहुँचती है तो यहाँ के जो आसपास के लोग हैं वो तो आराम से हमसे ट्रेड करेंगे, हमारा एक अच्छा दबदबा और हो जाएगा। दबदबा तो नहीं, मतलब एक अच्छी डिमांड बढ़ जाएगी। वैसे भी अगर देखा जाए तो इंडिया एक काफ़ी अच्छा इकोनॉमिक प्लेयर है एशिया का, और internationalization होने के बाद उस पर और चार चाँद लग जाएँगे। साथ ही साथ क्या है कि डाइवर्सिफिकेशन ऑफ रिजर्व कर सकते हैं कौन, अलग अलग कंट्री। जैसे मान लो अभी जो कंट्री हैं वो किस तरीके से काम करती हैं कि वो अभी us dollar है, यूरो है, ये सब रखती हैं, तो फिर वो इंडिया इंडियन currency को भी रखने लगेंगी, यानी कि rupees को, तो हमारी currency की वैल्यू बढ़ जाएगी और साथ ही साथ उनका जो है रिजर्व भी डाइवर्सिफाई हो जाएगा। ओके, अब देखेंगे कि चैलेंजेस क्या क्या है। देखो ये सब चीज़ें हैं, लेकिन साथ ही साथ चैलेंजेस बहुत सारे हैं। तो क्या क्या चैलेंजेस है? तो सबसे पहले है एक्सचेंज रेट वॉलेटिलिटी। तो ये चीज़ हमने पहले ही डिस्कस की है कि जब ऐसा होगा, अगर currency हमारी इंटरनेशनल लेवल पे जाएगी तो इसके नेगेटिव इम्पैक्ट ये भी है कि फिर हम अपनी currency को डायरेक्टली कंट्रोल नहीं कर पाएँगे। जैसे कि अभी आरबीआई का काफ़ी हद तक currency पे कंट्रोल रहता है, फिर केवल आरबीआई अकेला कंट्रोल नहीं कर पाएगा, क्योंकि किस किस देश में वो currency चल रही है, ठीक है, तो वो इंटरनेशनल लेवल पे भी इम्पैक्ट डालेगी। जैसे अभी आप देखो कि कहीं भी किसी भी कंट्री में कुछ भी प्रॉब्लम होता है, जो मेजर कंट्री है, तो उसका इम्पैक्ट us dollar पे पड़ता ही पड़ता है। तो उसी तरीके से फिर उसका इम्पैक्ट rupees पे भी पड़ेगा। तो वो भी एक चीज़ है कि एक्सचेंज रेट वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा होने की संभावना है और उसको हम इंडिविजुअली, मतलब इंडिया इंडिविजुअली उसको कंट्रोल नहीं कर पाएगा, वो फिर कई और फैक्टरों पे डिपेंड करने लगेगी, ठीक है। उससे क्या होगा कि ट्रेड कॉम्पिटिटिवनेस पे भी इम्पैक्ट पड़ सकता है और फॉरेन इन्वेस्टमेंट पे भी इम्पैक्ट पड़ सकता है। साथ ही साथ कैपिटल फ्लाइट होगी। अभी वही बोल रहे हैं ना कि कैपिटल फ्लाइट और फाइनेंशियल स्टेबिलिटी का भी एक इशू है। अब ये कैसे है, जैसे मान लीजिए अब अगर हमारी currency की वैल्यू डाउन होने लग गई बहुत ज़्यादा, तो लोग यहाँ से जाएँगे बाहर की, चलो हमें तो इधर इंडिया में इन्वेस्ट नहीं करना, चलो चाइना में अच्छा रिटर्न मिल रहा है तो चाइना में इन्वेस्ट करेंगे, ठीक है। तो ये सब चीज़ें जो है कहीं ना कहीं इम्पैक्ट करेंगी निगेटिवली। और साथ ही साथ देखें तो एक तो क्या है कि अभी इंटरनेशनल लेवल पे भी बहुत सारा कंपटीशन है। इंटरनेशनल लेवल पे अभी आप देखो usd का मैंने आपको बताया था कि करीब 88% है, चाइना का 7% है, तो इंडिया का तो अभी 1.6% है ना। तो 1.6% से एक अच्छी इमेज बनाने के लिए इन करेंसियों को हमें कम्पीट करना पड़ेगा, ठीक है। तो इन करेंसियों को कम्पीट कर पाना इतना आसान भी नहीं है, है ना। तो इस पर भी हमें काम करना पड़ेगा। साथ ही साथ हमें कॉन्फिडेंस और परसेप्शन भी लोगों का चेंज करना पड़ेगा। अब ऐसा कैसे? अब देखिए इंटरनेशनल इंटरनेशनल लेवल पे आप देखो तो जो आपकी मॉनेटरी पॉलिसी है उसका फिर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल हो जाएगा, और जो आपकी इकोनॉमिक पॉलिसी है। अभी तो जैसे आपने 2016 में गवर्नमेंट ने डिमोनेटाइजेशन कर दिया था, फिर भाई आप डिमोनेटाइजेशन करने के लिए आपको सोचना पड़ेगा, क्योंकि आप अकेले नहीं हैं अब।
अब आप अकेले डिपेंड नहीं कर रहे, आप डीमोनेटाइजेशन कर रहे हैं तो उसका इम्पैक्ट बाकी और कंट्रियों पे भी पड़ने वाला है। तो आपको हर जो भी इकोनॉमिक फैसला है, जो भी मॉनेटरी पॉलिसी आप बना रहे हो, उसको आपको बहुत सोच समझ के बनाना पड़ेगा, जिससे कि लोगों, आपकी क्रेडिबिलिटी बढ़ सके, आपकी स्टेबिलिटी बढ़ सके। लोगों को भरोसा तो होना चाहिए कि हाँ इंडिया की ये ऐसी पॉलिसी सही है, मॉनेटरी पॉलिसी सही है, उस पर ट्रस्ट किया जा सकता है। अगर उनको कॉन्फिडेंस ही नहीं आएगा तो वो फिर ट्रेड ही नहीं करेंगे ना। आप जैसे मान लीजिए कोई कंपनी है जो फॉरेन कंपनी है जो हमारे इंडिया में है, हम उससे बोलेंगे कि आप जो भी बाहर से इंपोर्ट या एक्सपोर्ट कर रहे हो उसको rupees में एग्जीक्यूट करो, लेकिन वो क्यों करेंगे? क्योंकि उन्हें अगर मान लो हमारी स्टेबिलिटी अच्छी नहीं है, हमारी आए दिन मॉनेटरी पॉलिसी बदलती रहती है, तो वो कहेंगे भैया हमें, हम क्यों करें, आपकी currency की तो स्टेबिलिटी ही नहीं है, कब क्या होगा पता ही नहीं है, है ना। तो वो कॉन्फिडेंस हमें बढ़ाना पड़ेगा और साथ ही साथ परसेप्शन चेंज करना पड़ेगा कि हमारी पॉलिसी जो है अनसर्टेनिटी नहीं है, अनसर्टेन नहीं है, मतलब फिक्स पॉलिसी है और बहुत ट्रांसपेरेंस पॉलिसी है, ऐसे बताना पड़ेगा। क्योंकि जितनी ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी रहेगी, जितनी ज़्यादा, जितनी कम अनसर्टेनिटी रहेगी, और हमें उनमें ये भी बताना पड़ेगा कि जियो पॉलिटिकल रिस्क का क्या स्कोप है, क्या अगर कुछ कल के दिन कुछ प्रॉब्लम होता है तो उसका इम्पैक्ट भी हमारी currency पे पड़ेगा या नहीं पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें हमें उनके लिए कंफर्म करनी पड़ेंगी, इनमें ट्रांसपेरेंसी लानी पड़ेगी, तभी उनका कॉन्फिडेंस आएगा इंडियन currency पे और उनका परसेप्शन चेंज होगा इंडियन currency को लेकर के, अदरवाइज वो कभी चेंज नहीं होगा, ठीक है। और साथ ही साथ मार्केट पार्टिसिपेंट को भी हमें जो है साथ में लाना पड़ेगा। अब क्यों भाई, मार्केट में जितने लोग हैं, जैसे बिजनेस जो करते हैं या फिर जो बड़ी बड़ी फर्म्स हैं, कंपनीज हैं, उनको भी तो हमें इन्वॉल्व करना पड़ेगा, या जैसे जो बैंक्स हैं, बहुत बड़े बड़े फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हैं, तो उनको भी हमें साथ में लाना पड़ेगा। क्यों? उनको, उनको हमें बोलना पड़ेगा कि आप जो है हमारी currency को प्रमोट कीजिए, है ना, तब जा कर के हमारी currency इंटरनेशनल लेवल पे एक अच्छा रोल प्ले कर पाएगी, ठीक है। अब हम ये देखेंगे कि साथ में हमें चाइना से क्या सीखना चाहिए, ठीक है। चाइना ने ऐसा क्या किया है जिसकी वजह से वो इस लेवल पे पहुंचा है कि उसकी currency इंटरनेशनल लेवल पे एक्सेप्ट हो गई है। तो देखिए, हमें सबसे पहले तो ये बताया जाता है, और चाइना से अगर हम सीखें तो हमें अपने आप को फ्रीली कन्वर्टेबल बनाना पड़ेगा, यानी कि जो अभी हम कैपिटल अकाउंट है हमारा वो कम कन्वर्टेबल है, फुल्ली कन्वर्टेबल नहीं है, तो उसको सबसे पहले तो हमें फुल्ली कन्वर्टेबल करना पड़ेगा, तभी लोग कहेंगे, मतलब नहीं तो लोगों को ये रहेगा ना कि आप, आप अपने कैपिटल अकाउंट को तो कन्वर्टेबल कर नहीं रहे हो, आपको खुद पे भरोसा नहीं है कि currency का क्या होगा, तो ये बोलेंगे ना लोग। तो अगर वो करंट अकाउंट फुल कन्वर्टेबल रहेगा तो ये क्वेश्चन और ये बात दिमाग में नहीं आएगी लोगों की, ठीक है। दूसरी बात क्या है कि जो हमारे इंपोर्ट या एक्सपोर्ट होते हैं ना, तो उसके लिए हमें उन्हें इनकरेज करना पड़ेगा कि आप जितना भी इसका ट्रांजेक्शन हो रहा है वो rupees में कीजिए। अगर वो लोग ट्रांजेक्शन इसका rupees में करेंगे तो उससे क्या हो जाएगा, हमारे rupees को जो है प्रमोशन मिलेगा एक हिसाब से, इंटरनेशनल लेवल पे ज़्यादा स्कोप बढ़ेगा, उसका ज़्यादा परसेंटेज बढ़ेगा, ठीक है। साथ ही साथ हमें क्या है, currency स्वैप एग्रीमेंट भी करना होगा। Currency स्वैप एग्रीमेंट जैसा कि हमने वो देखा था एक्सटर्नल बोरोइंग वाला, सेम उसी तरीके से होता है कि एक दूसरी कंट्री के साथ आप ऐसे बात कर लो कि हाँ हम जो है Foreign currency में लोन नहीं लेंगे, जो भी लोन लेंगे हम, जैसे दो कंट्री है मान लो इंडिया और ब्राज़ील की बात के बीच की बात करें तो ब्राज़ील को लोन चाहिए तो हम इंडिया वाले rupees में दे देंगे और वापस भी वो rupees में कर दे, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो इस तरीके से ये currency स्वैप एग्रीमेंट होता है। साथ ही साथ हमें क्या है कि टैक्स इंसेंटिव्स भी उनको देना पड़ेगा। किसको? जैसे जो फॉरेन बिजनेसेस होते हैं या मान लो फॉरेन इन्वेस्टर इधर आते हैं या फिर उन्होंने कोई फॉरेन कंपनी खोल दी है, तो उस कंपनी को हम क्या बोलेंगे कि आप जितने भी ऑपरेशन इंडिया में कर रहे हो या इंडिया से बाहर कर रहे हो वो सब आप rupees में एग्जीक्यूट कीजिए, है ना। तो आपको टैक्स में इंसेंटिव दे देंगे ये सब। तो वो चीज़ें, इससे क्या होगा कि वो लोग rupees को ज़्यादा प्रमोट करेंगे और जब एक बार rupees प्रमोट होने लगा तो इंटरनेशनल लेवल पे उसकी भी एक डिमांड बढ़ जाएगी और एक स्टेबिलिटी भी उसमें होना बहुत ज़रूरी है। और स्टेबिलिटी रहेगी तो डिमांड उसकी फिर बढ़ती जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और वो इन इन सब करेंसियों के साथ जो पहले हमने डिस्कस किया है, जो मेजर currency है, उनके साथ कम्पीट कर पाएगा। और क्या सीखना चाहिए चाइना से? देखिए चाइना से हमें ये भी सीखना चाहिए कि हमारी जो मैं, मैंने आपको पहले ही बताया कि जो मॉनेटरी पॉलिसी है या मैं, उनको हमें स्टेबल रखना है, ठीक है। स्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा है, currency मैनेजमेंट की स्टेबिलिटी या फिर मॉनेटरी पॉलिसी आप कह लो तो उसकी स्टेबिलिटी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और साथ ही साथ हमें एक्सचेंज रेट रिजीम जो है उसको थोड़ा इम्प्रूव करना पड़ेगा, ठीक है। जैसे कि हमने अभी बात की आपको कि यहाँ पे डीवैल्यूएशन या डीमोनेटाइजेशन नहीं होना चाहिए, दोनों अलग अलग टर्म है। डीवैल्यूएशन मतलब होता है कि अपनी currency को कम दिखाना, कम पैसों मतलब लोअर दिखाना, जिससे क्या होता है एक्सपोर्ट को बढ़ावा मिलता है। अगर आप एक्सपोर्ट बढ़ाना चाहते हो तो अपनी currency को डीवैल्यूएट कर दीजिए आप, तो उससे आपका एक्सपोर्ट बढ़ता है। लेकिन ये चीज़ें गलत हैं, जब आप internationalization अपने rupees का कर रहे हो तो आपको ऐसी चीज़ें नहीं करनी है और डीमोनेटाइजेशन भी नहीं करना है, क्योंकि इससे नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है लोगों पे, है ना। और साथ ही साथ आपको क्या करना है कि जो तारापुर कमेटी है, तारापुर कमेटी ने क्या रिकमेंडेशन दी थी कि देखिए, और ये रिकमेंडेशन वैसे भी अच्छी है कि अगर हम चाहते हैं कि हमारे यहाँ एफडीआई ज़्यादा आए, लोग हमारे यहाँ इन्वेस्ट करें, तो उसके लिए हमें इन चीज़ों को फुलफिल करना ही होगा कि जो फिजिकल डिफिसिट है वो तीन साढ़े तीन परसेंट से कम होना चाहिए। अगर इतना है तो लोग देख के बोलेंगे ना कि हाँ यार इंडिया की कंडीशन बहुत अच्छी है, है ना। इकोनॉमी में तो हमारी ग्रोथ कर ही रही है भाई, सेवन एट परसेंट तक ग्रोथ करती है, लेकिन फिजिकल डिफिसिट अगर बहुत ज़्यादा है तो लोगों को लगता है कि गवर्नमेंट कर क्या रही है, है ना। साथ ही साथ इन्फ्लेशन भी हमें कंट्रोल मैनर में रखना है तीन से पाँच परसेंट तक। जैसे आरबीआई का टारगेट तो दो से छः परसेंट तक है, लेकिन अगर हम तीन से पाँच रखें तो और भी बेस्ट है, ऐसा तारापुर कमेटी का बोला गया। तब हम internationalization of rupee करेंगे तो हमें उसका बहुत फ़ायदा होगा। और साथ ही साथ जो हमारा बैंकों का एनपीए वो पाँच परसेंट से कम होना चाहिए, ये भी हमारा बहुत ज़्यादा होता है एनपीए। तो ये सब चीज़ें हमें इम्प्रूव करनी पड़ेंगी, तभी जा कर के हमारा जो internationalization of rupee है और जो हमारा विजन है internationalization करने का वो फुलफिल हो पाएगा। ठीक है, तो आप उम्मीद करता हूँ कि आपको ये टॉपिक बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, और अगर टॉपिक अच्छे से समझ में आया है तो इसको लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और channel को SUBSCRIBE कीजिए। Thank you, thank you very much for discussion.